सब्सक्राइब कीजिए धे आईयस चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के कोरोना वारस से जूज रहे ब्रिटेन में एक और रहसे में बिमारी ने अपनी दस्तक दी है ये बिमारी बच्चों को अपना शिकार बना रही है लगबग 100 से अधिक बच्चे इस बिमारी का शिकार हुए है ये माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में इस बिमारी से संक्रमित रोग्यों की संख्या बढ़ सकती है डॉक्टरों ने इस बिमारी को कावा सा की नाम दिया है दुनिया में इस संक्रमन की तुलना कोरोना वाइरस के साथ की जा रही है जानकारी के मताबिक 5-16 साल के बच्चे कावसाकी नाम की एक संक्रामक बिमारी से पीडित हो रहे हैं अब तक बिटेन में 100 से ज्यादा बच्चों को कावसाकी बिमारी हुई है ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि इस तरह का संक्रमन शायद कोविड-19 से प्रभावित बच्चों में हो रहा है आज के डियनेस में जानेंगे इस रहसे में बिमारी कावसाकी के बारे में और साथ ही समझेंगे कि दुनिया भर के डॉक्टर कोरोना वैशिक महामारी के दौरान कैसे इस बिमारी से निपटने के जद्दो जहद कर रहे हैं कावसाकी बिमारी एक ऐसी बिमारी है जो रक्त वाहिकाओं पर असर डालती है कावसाकी रोग त्वचा और नाक गले और मुह के अंदर भीतर म्यूकस मेंबरेन्स पर प्रभाव डालती है कावसाकी रोग को म्यूकोइसक्यूटियस लिम रोड सिंड्रोम भी कहा जाता है कावासा की रोग होने पर बच्चों की पूरी बॉडी में रक्त वाहिकाओं में सूजन आ जाती है इसे हिदे की धमनिया शतिग्रस्त हो सकती है ये रक्त वाहिकाएं खून को दिल तक ले कर जाती है जापान, कोरिया और ताइवान को मिला कर पश्चिम एशिया में कावासा की रोग 10 से 20 गुना ज्यादा है इसे पीडित अधिकतर बच्चे 5 वर्ष से कम उम्र के होते हैं और औसत आयोवाले करीब 2 साल के होते हैं लड़कियों की तुलना में लड़कों को ये विमारी होने के संभावना दो गुना होती है कावासा की रोग की लक्षन चरणों में उफर कर आते हैं कावासा की रोग के पहले चरण में आमतोर पर 102.2 फेरानाइट से अधिक बुखार रहना हातों, पैरों की सूजन, होटों और गले में जलन और सूजन और चिर्चड़ापन जैसे लक्षन दिखाई देते हैं इस बिमारी के दूसरे चरण में हात और पैर की त्वचा का पीला पढ़ना जोणों में दर्द, डाइरिया, उल्टी, पेट दर्द जैसे लक्षन दिखाई देते हैं कावासाकी रोग को कई लक्षनों के दिखाई देने की वज़़ा से कावासाकी सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है साल 1967 में जापान के एक बच्चों के डॉक्टर टोमी साकू कावासाकी ने पहली बार इस रोग की पहचान की थी इनी के नाम पर इस बिमारी को कावासाकी रोग के नाम से जाना गया साल 1976 में पहली बार इस रोग के मामले जापान से बाहर अमेरिका के हवाई राज्य में दिखाई दिये डॉक्टरों और शोतकरताओं के पास अभी तक इस बिमारी की असली वजह को लेकर कोई पुखता जानकारी नहीं है ये बिमारी एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं फैलती है अक्सर कावासाकी रोग सर्दियों की अंत और पत्चड की शुरुवात में होने की गुंजाईश रहती है कई शोदों में इस बिमारी की वजह बैक्टीरिया, वाइरस या परियावरनिय कारकों को बताया गया है लेकिन अभी तक इन में से किसी भी कारक की पुष्टी नहीं की गई है कभी-कभी इस बिमारी की वजह माता-पिता से बच्चों में आए जीन को भी बताया है यू तो इस बिमारी की शुरुवात में ही इसके लक्षणों के सामने आने पर इसको ठीक किया जा सकता है लेकिन कुछ खास मामलों में जहां इसका इलाज करना थोड़ा मुश्किल होता है वहां सर्जरी की वी जरुरत पैदा हो सकती है कुछ मामलों में दिल की धरकन का असमान्य होना, हाट की मांस पेशों में सूजन, हाट वेल्स का शतिक्रस्त होना और रक्त वाहिकाओं में सूजन आने की वज़े से परिस्तितियां असमान्य हो सकती है नवजाज शिशों में गंभीर खत्रों की सबसे ज्यादा संभावना रहती है एक नज़र डालते हैं COVID-19 और कावसाकी पर कोरोना संक्रमित बच्चों में प्रतिरोधक शम्ता के कम होने की वज़े से कावसाकी की तीवरता ज्यादा पाई गई इसके अलावा कोरोना संक्रमित बच्चों में इस रोग के होने के संभावना भी ज्यादा पाई गई हाला कि कोरोना महामारी के बाद में कावसाकी से ग्रस्त बच्चों में रोगों से लड़ने की क्षमता की सक्रियता काफी बढ़ गई थी हाला कि भारत में कावासा की रोक के मामले काफी कम पाए गए हैं लेकिन पिछले दो दशकों में इसके मामले तेजी से बड़े हैं इन आकडों के मद्द नजर महामारी के दौरान बच्चों की सेहत पर खास ध्यान देने की जरुरत है भारत और दुनिया के तमाम देशों को इस बात पर कौर करने की जरुरत है कि कोरोना महामारी में ऐसी बिमारियों को नजर अंदाज ना किया जाए और इसकी दवा और इलाज पर शोद को वरिता दी जाए ताकि दुनिया में बच्चों की भवशे पर प्रश्ण चिन ना लगे